बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक बार फिर से NDA में शामिल होने जा रहे हैं। इस फैसले के पीछे कई वजह है, जिसमें से सबसे प्रमुख है अति पिछड़ा वोट बैंक पर नीतीश कुमार की मजबूत पकड़। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। बीजेपी का एक इंटरनल सर्वे में सामने आया है कि बिहार में अति पिछड़ा वोट बैंक में ज्यादातर लोग लोकसभा चुनाव के दौरान भी नीतीश कुमार के साथ इंटैक्ट होंगे। इसका मतलब है कि अगर नीतीश कुमार NDA में नहीं रहते हैं तो बीजेपी को बिहार में 10 से ज्यादा सीटों का नुकसान हो सकता है। बीजेपी ये मानती रही है कि पीएम मोदी के करिश्मे और केंद्र सरकार की नीति योजनाओं की वजह से उन्होंने अति पिछड़ा वोट बैंक में सेंधमारी की है, लेकिन सर्वे के सामने आने के बाद आलाकमान को झटका लगा है। बीजेपी का मानना है कि नीतीश कुमार को अपने साथ रखकर ही वह लोकसभा चुनाव में अति पिछड़ा वोटर्स को लुभाने में सफल हो सकती है। इसके अलावा इंडिया गठबंधन में नीतीश कुमार को अलग कर बीजेपी लोकसभा चुनाव से पहले एक मनोवैज्ञानिक जीत हासिल करना चाहती है। साथ ही भ्रष्टाचार या परिवारवाद जैसे मुद्दों पर भी वो नीतीश को नहीं घेर पाते। बीजेपी नीतीश कुमार को अपने साथ रखकर विधानसभा चुनाव तक उसके वोट पर पूरी तरह से अपना कब्जा जमाना चाहती है, ताकि अगर भविष्य में जेडीयू से टूट भी हो तो उसका ज्यादा फायदा बीजेपी को मिले। विशेष बात, नीतीश कुमार की NDA में वापसी का फैसला बिहार की राजनीति में एक बड़ा बदलाव है। इस फैसले से बीजेपी को लोकसभा चुनाव में फायदा हो सकता है, लेकिन इसमें NDA के अंदर भी कुछ तनाव पैदा हो सकता है। तेजस्वी यादव ने कहा है कि नीतीश कुमार आदरणीय है, लेकिन उनके साथ कई चीजें उनके नियंत्रण में नहीं हैं। प्रभाव, नीतीश कुमार की NDA में वापसी का बिहार की राजनीति पर कई तरह से प्रभाव पड़ सकता है। इससे बिहार में सत्ता के समीकरण बदल सकते हैं। बीजेपी को लोकसभा चुनाव में फायदा हो सकता है। NDA के अंदर कुछ तनाव पैदा हो सकता है। भविष्य, नीतीश कुमार की NDA में वापसी का भविष्य पर भी असर पड़ सकता है। बीजेपी लोकसभा चुनाव में जीतती है तो नीतीश कुमार को फिर से उप प्रधानमंत्री बनाया जा सकता है। अगर बीजेपी हारती है तो नीतीश कुमार का भविष्य अनिश्चित हो सकता है। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.